बेटा हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, prove that the radius of the right circular cylinder of greatest curved surface area which can be inscribed in a given cone is half of that of the cone। ठीक है, इस क्वेश्चन में पता क्या है, इस क्वेश्चन की जब आप स्टेटमेंट पढ़ोगे ना, कई बार ऐसा लगता है जो हमने प्रूव करना है ना वो ऐसा लगता है कि वो हमें गिवन है। ठीक है, तो प्लीज़ इस तरह की स्टेटमेंट्स को बड़े ध्यान से पढ़ना और जो मैं आपको वे बताऊंगा उसको सीखना, ताकि इन फ्यूचर जब कभी आप ऐसा क्वेश्चन स्टडी करो वहाँ से आप, आप, आप वहाँ पे गलती ना करो। ठीक है, तो यहाँ पे क्या है कि मेरे पास एक कोन है, कोन जो है वो गिवन है। बेटा जो चीज़ आपको गिवन होएगी ना वो कांस्टेंट होएगी, मतलब उसका रेडियस, उसकी हाइट, उसका वॉल्यूम, उसका सरफेस एरिया, उसका कर्व सरफेस एरिया, सब कुछ उसका जो रहेगा वो कांस्टेंट रहेगा। उस कोन के अंदर बेटा एक है सिलेंडर। ठीक है, हमने ये प्रूव करना है कि उस सिलेंडर का जो कर्व सरफेस एरिया है वो ग्रेटेस्ट है, हमने ये प्रूव करना है, ये हमें गिवन नहीं है। एंड वो जो कर्व सरफेस एरिया है वो कब मतलब ग्रेटेस्ट आता है, जब जो सिलेंडर है उसका जो रेडियस है वो कोन के रेडियस का हाफ है। ठीक है, अभी मैं आपको अभी बताता हूँ, ठीक है, एक्सप्लेन करता हूँ प्रॉपरली डायग्राम बना के, फिर उससे आपको ज़्यादा क्लैरिटी रहेगी इसके अंदर। ठीक है, तो मान लो कि ये मेरे पास एक कोन है। ठीक है, तो कोन की जो हाइट है वो हम सपोज कर लेते हैं कि वो हमारे पास है कैपिटल एच। ठीक है, जो हाइट है कोन की वो मेरे पास है कैपिटल एच, और कोन का जो रेडियस है वो हम सपोज कर लेते हैं कि वो है हमारे पास कैपिटल आर। ठीक है, अभी इसके अंदर एक सिलेंडर है। ठीक है, ओके, तो मान लो कि ये मेरे पास सिलेंडर है इस कोन के अंदर। ठीक है बेटा, तो जो सिलेंडर है वो वेरिएबल है, मतलब वो बड़ा छोटा हो सकता है, वो एडजस्टेबल है। मतलब सिलेंडर कैसा होना चाहिए कि उसका जो कर्व सरफेस एरिया है ना वो ग्रेटेस्ट हो। ओके, ठीक है, तो अभी जो सिलेंडर का हाइट है वो हम सपोज कर लेते हैं कि वो है स्मॉल एच, एंड जो सिलेंडर का रेडियस है वो हम सपोज कर लेते हैं वो है स्मॉल are. ठीक है, जो सिलेंडर का पैरामीटर्स हैं उनको मैं स्मॉल लेटर के साथ डिनोट कर रहा हूँ, और जो कोन के पैरामीटर्स हैं उनको बेटा मैं कैपिटल लेटर्स के साथ डिनोट कर रहा हूँ, ताकि कल को मेरे को कंफ्यूजन ना रहे। ठीक है बेटा, तो अभी देखो ऐसा है कि आ, ये मान लो बेटा ये पॉइंट सपोज कर लो ओ है, इसका नाम ए रख लेते हैं, इसका नाम बी रख लेते हैं, इस पॉइंट का, इस पॉइंट का नाम सी रख लेते हैं, इसका नाम डी रख लेते हैं और इस पॉइंट का नाम हम रख लेते हैं ई। ठीक है, तो अभी <clears throat> मैंने यहाँ पे पता क्या प्रूव करना है, मैं आपको बताता हूँ यहाँ पे मैंने क्या प्रूव करना है। टू प्रूव, मैंने ये प्रूव करना है कि जो सिलेंडर का कर्व्ड सरफेस एरिया है ना, curved surface area of cylinder, वो मैक्सिमम है। कब मैक्सिमम है? वन when जो रेडियस ऑफ सिलेंडर है वो किसके इक्वल आए, जो कोन का रेडियस है ना उसके हाफ के इक्वल आए। ठीक है, तो ये दोनों चीज़ें मैंने प्रूव करनी है इस क्वेश्चन के अंदर। तो अभी सोल्यूशन स्टार्ट करते हैं। ठीक है, तो डायग्राम गिवन नहीं है स्टेटमेंट में, डायग्राम हमने खुद बनाना है। ठीक है, बिना डायग्राम के इस तरह के क्वेश्चंस को करना पॉसिबल नहीं है। आप जितने भी क्वेश्चंस पढ़ रहे हो इसके अंदर, उन सभी के अंदर बेटा डायग्राम ज़रूरी है। बिना डायग्राम के क्वेश्चन को करना हमारे लिए डिफ़िकल्ट हो जाएगा। ठीक है बेटा, ओके। तो अभी आ, मैं मान लेता हूँ जैसे, क्योंकि सभी कुछ जो भी नाम दिया है कैपिटल एच स्मॉल are सब कुछ अपनी तरफ से दिया है, तो यहाँ पे बता देते हैं, let capital H be the height of cone and capital R be the radius of cone and small h be the height of cylinder and small r be the radius of cylinder. ठीक है बेटा, ओके। तो अभी वॉल्यूम, सॉरी वॉल्यूम नहीं, कर्व्ड सरफेस एरिया, तो जो सिलेंडर का कर्व्ड सरफेस एरिया उसको मैक्सिमम प्रूव करना है। तो मान लो कि मैं जो सिलेंडर का कर्व्ड सरफेस एरिया उसको बेटा मैं सी मान लेता हूँ। Let capital C be the curved surface area of cylinder. बेटा अभी जो सिलेंडर होता है उसके कर्व्ड सरफेस एरिया का फार्मूला होता है two pi r into H. ठीक है, आर है सिलेंडर का रेडियस और एच है सिलेंडर की हाइट। अभी इसको मैंने मैक्सिमम प्रूव करना है, तो इसका जो डबल डेरिवेटिव है वो बेटा नेगेटिव आना चाहिए, तभी ये मैक्सिमम रहेगा। लेकिन ये हमारा फंक्शन है, लेकिन यहाँ पे एक प्रॉब्लम है, इसके अंदर दो वेरिएबल हैं, आर भी वेरिएबल है और एच भी वेरिएबल है। हमने इसको सिंगल वेरिएबल में चेंज करना है, तो वो हम कैसे करेंगे? उसके लिए बेटा हम दो ट्रायंगल्स कंसिडर करेंगे। सबसे पहले मैं ट्रायंगल कंसिडर करूँगा ओ ए ई और उसके बाद मैं ट्रायंगल कंसिडर करूँगा O B D. Now consider triangle O A E and triangle O B D. अभी मैंने ये प्रूव करना है कि ये दोनों ट्रायंगल्स सिमिलर हैं, तो उसके लिए बेटा देखो जो आपने टेंथ क्लास में कॉन्सेप्ट पढ़ा है ना ट्रायंगल का, वो यहाँ पे यूज़ होएगा।
अब पेपर में चाहो तो इस पोर्शन को स्किप भी कर सकते हो, लेकिन मैं आपको यहाँ पे प्रूव करके बताऊंगा। अभी एंगल ए भी 90 डिग्री और एंगल बी भी 90 डिग्री है, क्योंकि ओ ए बी, अ, जो हमारे पास कॉन है उसका हाइट है, ठीक है। तो बेटा देखो ये वाला एंगल दोनों में कॉमन है। अब देखो दोनों ट्रायंगल्स के अंदर ये एंगल आता है, तो angle A O E is equals to angle B O D. Reason हम क्या देंगे, कॉमन, ये कॉमन है, ठीक है। इसी तरह से angle A is equals to angle B each 90, दोनों 90 डिग्री हैं। तो अगर दो कॉरस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल हैं तो by angle angle similarity rule ये दोनों ट्रायंगल्स क्या हो जाएंगी, सिमिलर हो जाएंगी। Therefore triangle O A E is similar to triangle O B D by angle angle similarity rule. तो बेटा अगर दोनों ट्रायंगल्स सिमिलर हो गई तो उससे क्या होगा कि जो ट्रायंगल्स की कॉरस्पॉन्डिंग साइड्स होंगी उनकी रेशियो जो होएगी वो इक्वल होएगी, ठीक है। तो अभी यहाँ से आएगा ओ ए अपॉन ओ बी किसके इक्वल आएगा, A E upon B D. O E और ओ डी की हमें यहाँ पे ज़रूरत नहीं है, इसलिए वो मैं कंसिडर यहाँ पे नहीं कर रहा, ठीक हूँ, ठीक है बेटा। अभी ओ ए की वैल्यू कितनी है, ओ ए बेटा हमारे पास इतना है, यहाँ से लेके यहाँ तक। तो बेटा अगर मैं कैपिटल एच में से स्मॉल एच को माइनस कर दूँ तो ओ ए आ जाएगा, capital H minus small H. O B कितना है मेरे पास बेटा, वो है मेरे पास कैपिटल एच, ठीक है। ए ई कितना है स्मॉल are और बी डी कितना है कैपिटल आर। तो अभी मैंने यहाँ से ना स्मॉल एच की वैल्यू निकाल ली है, तो उसके लिए बेटा मैं क्रॉस मल्टीप्लाई करता हूँ, ठीक है। तो ये मेरे पास आ जाएगा, आ, H minus small H is equals to R capital H upon capital R. तो बेटा इसको मैं लेफ्ट साइड पे ले जाता हूँ और स्मॉल एच को राइट साइड पे ले जाता हूँ। ये आ जाएगा H minus R H upon capital R is equals to H, ठीक है। तो यहाँ पे बेटा एलसीएम ले लेते हैं, 1 और आर का एलसीएम आर आ जाएगा, ये आ जाएगा R H minus, uh, small R into H is equals to H, ये आ जाएगा हमारे पास, ठीक है। तो अभी, अ, यहाँ से बेटा मेरे पास एच की वैल्यू आ जाएगी एग्जैक्टली, यहाँ से एच कॉमन निकल जाएगा, ये आ जाएगा बेटा capital R minus small R upon capital R. अभी इस वैल्यू को बेटा मैं यहाँ पे सब्सटीट्यूट करता हूँ, यहाँ पे इसको नंबर 1 दे दूँ, तो पुट इन 1, ठीक है। तो मेरे पास सी की वैल्यू क्या आ जाएगी, वो आ जाएगी 2 pi R into H into capital R minus small R upon R. तो अभी ये देखो यहाँ पे बेटा सिर्फ एक वेरिएबल है स्मॉल are, क्योंकि कैपिटल एच भी कांस्टेंट है, कैपिटल आर भी कांस्टेंट है, क्योंकि जो कोन है वो मेरे को गिवन है, जो चीज़ गिवन रहेगी वो कांस्टेंट रहेगी। तो बेटा जो कांस्टेंट टर्म्स है ना उनको बाहर निकाल लेते हैं। ये आ जाएगा 2 पाई H upon capital R और अंदर रह जाएगा R into capital R minus small r. अभी इस आर को भी अंदर मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तो इससे क्या फ़ायदा आएगा बेटा, जब मैं डिफ्रेंशिएट करूँगा तो मेरे को you into we नहीं लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो अभी ये मेरा फंक्शन बन गया। अभी ये जो फंक्शन है बेटा, इसमें बेटा सिंगल वेरिएबल है, ठीक है। तो अभी मैं इसको फर्दर नेक्स्ट डिफ्रेंशिएट करता हूँ, ठीक है बेटा। तो पहले मैं फंक्शन की, सी की वैल्यू लिख लेता हूँ ताकि मेरे को नेक्स्ट पेज पे प्रॉब्लम ना आए। C is equals to two pi capital H upon capital R, bracket में है capital R into small r minus r square, ठीक है। तो अभी ये मेरा फंक्शन है, ठीक है। तो इसको हम कंटिन्यू करते हैं क्वेश्चन को अभी नेक्स्ट, ठीक है। तो अभी पहले सिंगल टाइम डिफ्रेंशिएट करते हैं, ठीक है। तो बेटा ये देखो with respect to small r करेंगे क्योंकि यहाँ पे स्मॉल are variable है। Two pi capital H upon capital R, ये सभी के सभी कांस्टेंट है, बाहर रहेंगे। कैपिटल आर कांस्टेंट ऐसे रहेगा और आर की वन हो जाएगी, आर स्क्वेयर की आएगी बेटा टू are, ठीक है बेटा। तो अभी नेक्स्ट क्या करते हैं, इसको बेटा हम ज़ीरो के इक्वल सब्सिट्यूट, अभी पहले इसको एक बार फिर से डिफ्रेंशिएट कर लेते हैं। तो ये आ जाएगा d square C upon d r square, ये बेटा कांस्टेंट है, two pi capital H on upon capital R as it is रहेगा। अभी आर कांस्टेंट है, उसकी ज़ीरो आ जाएगी बेटा, टू are की टू आ जाएगी, तो ये मेरे पास आ जाएगा minus four pi H upon R. तो अभी नेक्स्ट क्या करते हैं बेटा, d C upon d r को हम इक्वल्स टू ज़ीरो सब्सिट्यूट करते हैं इसको, ठीक है। तो यहाँ से आएगा two pi capital H upon capital R, bracket में आ जाएगा R minus two r equals to zero. तो बेटा अभी ये वाली टर्म उधर जाके ख़त्म हो जाएगी, यहाँ से आएगा R minus two r equals to zero. तो यहाँ से आर की वैल्यू क्या आ जाएगी, वो आ जाएगी कैपिटल आर अपॉन टू। तो देखो ये पार्ट हमने प्रूव करना था, अगर आप पीछे देखो टू प्रूव में, तो इसका मतलब है कि हम क्वेश्चन सही कर रहे हैं, हम सही जा रहे हैं। अभी ये वाली वैल्यू मैंने जो मेरे पास डबल डेरिवेटिव है उसके अंदर सब्सिट्यूट करनी है। At r is equals to capital R upon two d square C upon d r square. तो बेटा आर की जगह पे ये वैल्यू सब्सिट्यूट करनी है स्मॉल are की जगह पे, लेकिन कहीं पे बेटा स्मॉल are है ही नहीं तो वैल्यू सब्सिट्यूट नहीं कर सकते। अभी ये वैल्यू लेस देन ज़ीरो है, तो यहाँ से क्या आ जाएगा कि जो सी है, सी is maximum, मतलब जो कर्व्ड सरफेस एरिया है वो मैक्सिमम है। कब मैक्सिमम है? जब जो सिलेंडर का रेडियस है वो कोन के रेडियस का हाफ है। तो बेटा यही हमने प्रूव करना था, ठीक है। तो इससे हमारा क्वेश्चन जो है वो कंप्लीट हो गया। तो बेटा इस तरह से हमने इन क्वेश्चंस को करना है, ठीक है। तो प्लीज़ बड़े ध्यान से स्टडी करना है इन क्वेश्चंस को, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके बेटा, thank you.